उद्दफ ठाकरे के खिलाफ जाकर एकनाच शिंदे ने बीजेपी का हाथ थामा सरकार बनाई महरास्ट के मुख्यमंत्री पद को पाया एकनाच शिंदे के बेटे श्रीकान शिंदे अभी उद्दफ ठाकरे की सेना में शामिल है श्रीकान शिंदे इस सेना से बाहर कम आएंगे ये सवाल हर कोई पूछ रहा है और इस सवाल का जवाब जानना चाहता है एकनाच शिंदे के बेटे श्रीकान शिंदे के बेटे श्रिकान शिंदे शिप सेना के दो हिस्सों में बटने पर उद्दफ ठाकरे गुट में रहने पर बड़ी प्रतिक्रिया दी है श्रीकान शिंदे ने कहा शिपसेना पर हमारी पकड मजबूत है क्योंकि राचिय में हमारे दो तीहाई विधायक है 18 में से 12 सांसद है हमारे जन प्रती निधियों की संख्या बता रही है कि पार्टी पर हमारी पकड मजबूत है हम उद्दग गुट के सांसदों के खिलाफ कारेवाही नहीं करेंगे हम बाकी 6 सांसदों के खिलाफ कारेवाही नहीं करना चाहते शिपसेना किसकी होगी इस पर सुप्रीम कोट अपना फैसला करेगा बीतर दिनों जानकारी सामने आई कि अर्जुन खोदकर शिंदे गुट में शामिल होने वाले हैं श्रीकांच शिंदे ने इस बारे में बादशीत करते हुए कहा वो हमारे साथ बैठे हैं अर्जुन, खोदकर, नवले और अब्दुल सत्तार हमारे साथ हैं ये स्पष्ट संकेथ है आपको बता दे श्रीकान शिंदे फिल्हाल शिंदे गुट के विधाईकों की तरफ है जो बार-बार कह रहे हैं कि हमारे साथ 12 सांसदों का भी समर्थन है और अब सीधे तौर पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पता चलेगा कि शिपसेना पर किसका जोर रहता है आपको बता दे शिपसेना और शिंदे गुट पर फैसला एक अगस्त को सुप्रीम कोर्ट सुनाने वाला है नेक्स्ट जुनाइंग नियूस्रूम के रिपॉर्ट